है। तो पहले हम ये बात कर लेते हैं कि आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन वो कैसे करना है, और उसके बाद हम ये बात करेंगे कि आपको जो है कैसी पढ़ाई करनी है, फिर आप किस प्रकार से एग्जाम देंगे। सभी क्वेश्चन के आंसर जो है हम धीरे धीरे इस वीडियो में देखने वाले हैं। ठीक हो गया। बाकी जो है अगर आपको फुल स्पीड में चाहिए तो आप जो है अपनी वीडियो का जो स्ट्रीमिंग पार्ट होता है उसकी स्पीड आप खुद बढ़ा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, तो बात कर लेते हैं कि आपको रजिस्टर्ड करना कैसा है। तो ये जो लिंक यहाँ पे दिया हुआ है रजिस्टर्ड now, ये लिंक मैं जो है आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा, और ये PDF है ये भी मैं, ये जो फोटो आपको दिख रही है ये भी मैं जो है डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। नहीं तो अगर आप Telegram channel ICSI live update पे हैं तो वहां से भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपने जो है वो लिंक रजिस्टर्ड now वाले पे लिंक पे क्लिक किया, वो लिंक जो है आपने कॉपी पेस्ट किया अपने ब्राउजर में, तो डायरेक्टली ये आपको ओपन देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है जो जो भी आपके लिए एप्लीकेबल होता है, फोटोग्राफ ये जरूरी है, सिग्नेचर जरूरी है, डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट ये जरूरी है, एडमिट कार्ड जो है अगर आप अपेयरिंग है वो करना है, अगर आपका पास आउट है तो वो सिलेक्ट करना है, कैटेगरी सर्टिफिकेट आप जो है अगर कैटेगरी अवेल करते हैं नॉर्मल या जनरल के अलावा जो है आप किसी अदर कैटेगरी में है तो ये सेलेक्ट करिएगा, और आइडेंटिटी प्रूफ, इन चारों में से आपको जो है ये सब डॉक्यूमेंट देना है। फिर आगे हम जो बात करते हैं, यहाँ पे हमने बताया कि इन सभी को फिल करके जो है आपको अब दूसरा पेज जो है वो ऐसा शो करेगा। ठीक हो गया। यहाँ पे आपको अपनी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी है, सभी डिटेल्स प्रॉपरली ध्यान से फिल करना है, सो that जो है आप नेक्स्ट टाइम पे कोई प्रॉब्लम ना आए। फिर नेक्स्ट पेज पे क्लिक करके जो है आपको ये पेज शो करेगा। अब यहाँ पे बेसिकली आपकी जो यूनिक आईडी नंबर है ये आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि यही आपके जो लॉगिन आईडी है वही आपको आगे कंटिन्यू काम करेगा। यही जो यूनिक आईडी है तो इसको अभी से संभाल कर रखिएगा, इसके भरोसे मत रहिएगा कि आपको मेल के थ्रू, मैसेज के थ्रू ये मिल पाएगा। हालांकि जो है इंस्टीट्यूट आपको सेंड कर देता है, बट आपको ये संभाल कर रखना है। तो इधर जो है आप इसको कहीं पे नोट डाउन कर लीजिएगा या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जब भी आप अपना रजिस्ट्रेशन कर रहे हो। ठीक है, तो कोई भी ट्रांजैक्शन आईडी होती है या फिर ऐसी unique ID, request ID, login ID, ऐसा कुछ देखने के लिए आपको मिलता है तो कहीं पर भी तो उसको सेव करके रखिएगा, क्योंकि बाद में आपके ही ये काम आने वाला है। ठीक हो गया। तो आपने जो है इसको नोट कर दिया है। अब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जो है आपको देखने के लिए मिलेगा फी डिटेल्स। तो ये तो बेसिकली जो देख पा रहे होंगे ये पुराना डिटेल्स है, अभी आपको जो है बुक की डिटेल्स भी शो करेगा। तो अगर आप जो है बुक लेना चाहते हैं तो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा, नहीं लेना चाहते हैं तो उसको डिसकलेक्ट करना पड़ेगा। मतलब अगर आप जो है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं तो इंस्टीट्यूट की ओर से डायरेक्टली आपको जो बुक्स हैं CSEET की ओर से जो है मिल जाएंगी। अदरवाइज अगर आप उसको टिक नहीं करेंगे तो आपको जो है बुक्स खुद ही खरीदनी पड़ेगी। और कैसे खरीदते हैं वो मैं बहुत सारी वीडियो बना चुका हूँ, कोई इसमें दिक्कत इतना हार्ड नहीं है। ठीक है, और आप कमेंट करते हैं तो मैं आपको दे दूंगा कमेंट में वो लिंक। ठीक हो गया।
तो आगे बढ़ते हैं, आपने चेक किया कितना पेमेंट आपको करना है, आगे प्रोसीड करेंगे तो प्रोसीड पे आप चेक कर पाएंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो है आपको फिल करने हैं, मैंडेटरी डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं आपको नेक्स्ट स्टेप में। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं आपको डॉक्यूमेंट जो क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट नेम है वो आपको सेलेक्ट करना है, कौन सा सेमेस्टर या ईयर है, और चूज जो फाइल पे वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे जब फाइल सेलेक्ट करेंगे तो ये नीचे पे जो है एक एक करके जो है ये आपकी जो फाइल है वो अपलोड होती जाएंगी। तो देख सकते हैं यहाँ पे ID proof, date of birth certificate एक एक करके आपको फिल करना है, ठीक है ना। मतलब एक डॉक्यूमेंट आपने फिल किया, फिर उसको अपलोड किया, तो यहाँ पे नीचे पे जो है बेसिकली आपको शो कर देगा, ठीक हो गया। तो इस तरीके जो है आपको सभी जितने भी डॉक्यूमेंट आपके लिए एप्लीकेबल है इस पर टिक कर देंगे और जो नेक्स्ट बटन है उस पर नेक्स्ट करके आप जो है नेक्स्ट प्रोसेस के लिए बढ़ जाएंगे। फिर आपकी डिटेल्स जो है ये यहाँ पे शो हो जाएगी, जो भी डिटेल्स आपने फिल किया होगा प्रीव्यू में देख सकते हैं। जहाँ पर अगर सही है तो आगे बढ़िएगा, नहीं है तो बैक का बटन है। अगर सब कुछ सही है तो कंफर्म पे क्लिक करिएगा और नेक्स्ट पेज पे बढ़ जाएगा। अब यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा आपका जो पेमेंट गेटवे है कि किस मोड से आप पेमेंट करना चाहते हैं। ऑफलाइन के लिए चालान का ऑप्शन आता है केवल, और ऑनलाइन के लिए जो है आपको एक्सिस बैंक दिया गया है, कोटक बैंक दिया गया है। तो ये बेसिकली ज़रूरी नहीं है कि आपका बैंक ऐसा ही होना चाहिए, ये जस्ट एक गेटवे है, ठीक है। तो कैसे भी आप कर सकते हैं, आपका डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, इनसे आप पेमेंट कर सकते हैं अगर आपके पास एक्सिस बैंक या फिर कोटक बैंक इनका नहीं है। बाकी बिल टैक्स भी ऑप्शन है आपके पास, वहाँ से भी जाके चेक कर सकते हैं। बाकी ऑफलाइन के लिए मैंने बता दिया है। तो जो भी सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आप चेक कर पाएंगे। अगर आपने चालान सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे प्रिंट करने का ऑप्शन दे देगा, वो प्रिंट करके आपको जो केनरा बैंक है वहीं पर ही सबमिट करना पड़ेगा और डेट से आपको 3 दिन पहले सबमिट करना होता है, जो भी लास्ट डेट है उससे 3 दिन पहले। बट आप सबको पता है सब कुछ ऑनलाइन ही है, तो ऑफलाइन का तो विचार मत रखिएगा, ऑनलाइन ही करिएगा। आप जैसे ही आप ये सिलेक्ट करेंगे तो पेमेंट करने से ही पहले आपको ये ट्रांजैक्शन आईडी, रिक्वेस्ट आईडी, तो इसका भी जो है जरूर आप नोट डाउन करके रखिएगा, या तो फिर इसका जो पेज आपका बनेगा उसका स्क्रीनशॉट लेके आप रखिएगा, ठीक है, हो गया। बिल टैक्स जो भी मोड आपने सेलेक्ट किया है उसको आप प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद जो है पेमेंट का ऑप्शन आएगा। पेमेंट पे जो है आप बहुत सारे ऑप्शन देख पाएंगे। On successful payment you will be registered for the CSEET, the same will be intimate through email, SMS, registered email ID। ये ईमेल करता है पर सम टाइम पे जो है ये नहीं मिल पाता, तो आपको घबराना नहीं है, सब डिटेल्स आपके पास हैं। Within 48 to 72 hours में आपको अपनी डिटेल्स मिल जाती हैं, ठीक हो गया। आगे बढ़ेंगे तो आपको जो है पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप आराम से पेमेंट कर लीजिएगा। लास्ट डेट पे बचिएगा, लास्ट डेट पे पेमेंट में प्रॉब्लम आती ही आती है, आप ध्यान रखिएगा। अगर आप क्या है इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर जो है डेट से पहले आप इस चीज़ को क्या करिएगा, और रजिस्टर कर लीजिएगा, ठीक है। I hope जो है आपको समझ में आया होगा कैसे करना है। अब कुछ FAQs देख लेते हैं कि FAQs में जो है क्या-क्या ऑप्शन आपके रह सकते हैं। तो सिंपल सा आपको कुछ नहीं करना है, मैंने बहुत सारे FAQs जो है एक वेबसाइट में संभाल के रखे हुए हैं, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। वेबसाइट पर टाइप आपको करना पड़ेगा the Raj pics ऐसे करके, और ICSI जो लाइव अपडेट ये अपनी वेबसाइट है, कोई दिक्कत वाली इसमें बात नहीं है। सभी डिटेल्स जो है आपको इन्फॉर्मेशन वो ऑथेंटिकेट ही मिलने वाली है, ठीक हो गया। तो पहले ही लिंक आपको जो है यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, registration open for company secretary entrance May 2023 session. इस पर क्लिक करेंगे। अगर आप इसको लेट में देख रहे होंगे तो हो सकता है ये नीचे चला जाए, तो उस केस में आपको जो है मोर पोस्ट पे क्लिक करना है। मोर पोस्ट के बाद जो है अदर पोस्ट देख पाएंगे, मतलब जाना आपको इसी पे ही है, ठीक है। यहाँ पे मोर पोस्ट देख रहे होंगे, इस पे जाना है अगर आप लेट में देख रहे हैं। बाकी अगर आप अभी देख रहे हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारे FAQs देखने के लिए मिलेंगे। सेम डिटेल्स जो मैंने अभी तक आपको बताई वो भी है यहाँ पर, और अदर डिटेल्स भी आपको मिल जाएगा कि जैसे आपको जो CSEET है वो कैसे कंडक्ट होगा, ये हमने यहाँ पे बता दिया है, ठीक है। आपको जो वाइवा पहले जो है बेसिकली वाइवा सेशन होता था, अब वो नहीं होता है वाइवा सेशन, ठीक है। अगर आपको जो भी क्वेश्चन है CS executive programme आपको कैसे लेना है कैसे नहीं लेना है, सो अराउंड जो है जितने भी टॉप 50 क्वेश्चन हैं ये भी सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया गया है जो इंस्टीट्यूट के द्वारा पुट आउट किए गए हैं, जो स्टूडेंट के द्वारा जो है पुट आउट किए गए हैं, ठीक है। और बीच बीच में देख सकते हैं आपको यूनिक आईडी के मैंने जो है वीडियो भी दिए हैं, अगर आप कहीं पे फंस जाते हैं तो वो आप वीडियो देख सकते हैं, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। जो भी जो है आप जो क्वेश्चन आपके लिए सूटेबल है वो आप चेक कर सकते हैं। तो टॉप जो है मैंने 50 जो क्वेश्चन है वो सिलेक्ट किए हैं। I hope जो है आपको ये सब कुछ समझ में आया होगा। I hope जो है ये वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं रही होगी, फिर भी कोई प्रॉब्लम है तो ज़रूर जो है कमेंट करिएगा, मैं आपको।